पूर्वी, काड़ी तेज़ चलो, ये लोग किसी भी हाल में हमारे हाथ से बच के जाने नहीं चाहिए जिग है ये देख तो अपना कोई पीछा कर रहा है बहुत देज से आज एए CID? ये काव से आकई गाड़ी बगाए जिस तरह से लोगों ने गाड़ी तेज की है ऐसा लग रहा है इन लोगों को पता चलिगा है मिनका पीछा कर रहा है हो सकता है जल्दिकर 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 अब ये कहा से आगे पुर्वी संभाल के आगे लोग है अजये अ ब होगह जल्दिकर बड़ ही रहा है जल्दिकर अब की मिलव कि वुप गूपने हो जो कि गुच्ट लाएग करम ना भाग नवी नतीजह को आगा ऊपर हुद आगां सब्सक्राइभ आगा लो जो एंख अगया जो करेंक बॉत भाग के लोड़ाग अपून करके भाग में का यही नतीजह होता है प्रवाइब को पोन करो, चेक करो, देखो कोई सुराग मिलता है कि नहीं. जुझे, जुझे, पैङ, उरीदु मास्की. सब, इजर जोल्री शॉप लूटने वाले लड़के इंजिनिरिंग कॉलेज के स्टूरेंट थे और उनका कोई भी क्रिमिल रिकॉर्ड नहीं था, बड़े लिखे और अच्छे कर से थे इंजिनिरिंग कॉलेज के बच्चों ने जुली शॉप टूटा, किस लिए? क्या जुट पड़ी उन्हें? और हैरानी की बात तो यह है कि उन्होंने पूरी दुकान नहीं लूटी, सिर्फ दस से बारालाग रुपे का सावान लिया और निकल लिया और शायद उन्हें उन्हे आप लोगो यहां पर बुलाना पर है हम आपके बच्चों के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं सर, प्लीज में मैं कु मुझे वापस दे दिजे हमारा ही की बच्चा है और इस उमर में हमसे यह सुए सद्मा बढ़्दाश्ट नहीं होगा सर फॉसर मेरे मैं कु वापस दे दिजे वह कि मेह अब प्लीज अपने आपको सामय ली कको सुखले प्लीज सब अमारा बच्चा एक इंजिनेर स्टुडेंट था उसे पढ़ने और स्पोर्ट्स के अलब खुट और नहीं करना था और इस अक्सिडेंट में उसकी मौत थी मेरा बिटा भी बहुत अच्छा लड़का था फिर भी उसके साथ ये सब हुआ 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 है हुआ है है अगर हम आपको यह बताना जाते हैं कि आपके बच्चों की मौत तब हुई जब वो जूली शॉप को लूट के भाग रहे थे हुआ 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 हे अ जालो हुआ हुआ हुए यह भी यह भी भी तो तो कर्णा on made you it जल्दी निकल निकल ऊँगी निकल निकल कोई बार तूगा कि चुप रही है आप लोग आप लोग कुछ भी इल्जाम लगा देंगे और हम माल लेंगे हमारे बच्चों का एक्सिटेंट हुआ है और आप आप उन पर इल्जाम लगा रहे हैं हर माब अपने बच्चों को अच्छा ही समझते हैं लेकिन वो बाहर क्या करते हैं वो खोज जानते हैं सच को मानना पड़ेगा लोगों ने देखा है दवा है सबूत है सर बहुत छोटी रखाम है इससे जादा तो बच्चे जब फॉरण घुमने जाते थे वहां उडा कर आ जाते हैं अरे मारे बच्चों को चोड़ी करने की कोई दूरत नहीं है वो अमसे बांग सकते थे बांग सकते थे लेकिन जिस गल्ती को चुपाने के लिए उन लोगों ने ये चोरी की शयाद उसका कारन आप लोगों को बताना नहीं चाते हो देखे मेरा बेटा जिगर बहुत अच्छा लड़का था जरूर उसको किसी ने उसाया होगा वह ऐसा कभी नहीं कर सकता देखे मैडम सच्चाई तो यही है कि अपराद हुआ है मैंक और जिगर ने जुली शॉप को लूता है अब हमें ये देखना है कि उन्हें इस पैसे की जरुद क्यों थी इसको देना था हो कर आँ अच्छा यह बताईए कि आपके बच्चों ने पिछले कुछ दिनों में कोछ अलग सा बढ़ताओ किया कोछ भी अजीब सा हां पिछले कुछ दिनों से मैंक वोश्रूम में पहुछ ज्यादा जाता था जब्किकि वो बिमार भी नहीं था और वॉश्रूम में इससे पूश्टी, वो मेरी बाते डाल देता था. आफ्रेडी. क्या? ठीक है. जो. सर आफ्रेडी का फोन था. उस कार का पता चल गया है जो जिगर और महेंग चला रहे थे. वो किसी इशंग का नाम के आदमी की है. सुन, शाम को छे बजे अगर मेरे पैसे ग्यारेज नहीं पोचे ना, तो साथ बजे मेरे आदमी वह पे पोचेंगे. फिर जो वह पे तोरफोर होगी ना, उसका दिम्मेदार तू होगा. तू, समझा? हम लोग CIDs है. ये शंका का हैं? शंका… एए! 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 ये मयंक और जिगर है. इन दोनों को दी थी ने, कार्टूम ने? दुकान लुटने के लिए? आज साथ, यही दोनों गाड़ी लेके गए थे. पर मा कसम साथ, मुझे नहीं पता था, ये दुकान लुटने के लिए मुझसे गाड़ी लेके जा रही. मुझे तो बोला, भाड़े पे गाड़ी चिए गोवा जाना है. दे दिया. और साफ अपना तो धंदा है भाड़े पे गाड़ी देना. चूरा ही हुई. लेकिन साफ, पूरानी काड़ी खरिदना और बेजना. ये चोरिकी गाडियों को धंदा करता है, और तुम लोग इसका साथ देते हों? र में कुछ नहीं बता, हम तो बस अपनी मज़्दूरी के पैसे लेते हैं और कुछ नहीं ज्यान साध मंच, इसे सारी डिटेिल लेला बाकी का पता तो हम लगाई लेंगे यह माय अंकर कंपा है एक सेकंड आप जरा बाहर हुखिए हम देख लेते हैं पैंप्लिट्स यह पैंप्लिट्स यह पैंप्लिट्स यह पैंप्लिट्स मेरे बेटे मयंका है वो वो गॉलेज में अनुवल फोक्शन के और्गनाइजर कपी तुटाब में बरता यह इन चीजों को पैजानती हैं आप यह आपको कहां से मिली यह तो जुविल्री मेरी है फ्लस्ट टैंक के अंदर से यह फ्लस्ट टैंक में कैसे पॉची पॉची नहीं चिपाई गई थी पर किसने मयंके बाथ्रूम में मयंके अलावा और कौन चिपा सकता है हम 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 यह भगवान मैं सूच भी नहीं सकती थी कियो मेरा मयंक ऐसा कड़ सकता है मयंक के कुई शॉक कॉई आदत है नहीं स्वर मुच्औ हमी छुम कोलिज के ही थे, बाहर का कोई नहीं था, क्या नाम बताया था आपने, कोलिज का, जोड़ उड़ सब, अपने हमें एजएटी बिला है, हाँ दया बहाती कुछ ऐसी है, क्या हो सब, पॉस ये केस तो एक्दम पलट गया है, जैसा हम सोच रहे थे वैसा नहीं है, क्या मतलब, मत अग्सिडेंट से नहीं होई है, बलकि गोली लगने से हुए है, क्या? मगर सेर, इनकी मौत तो हमारी आकों के सामनी हुआ है, एक्सिडेंट से, हालेकिन इनकी मौत अग्सिडेंट से पहले ही हो चुकी थी, ये देखिए, ये है वो गोली, जो इनकी शरीर मेंसे निकलिया, आज देखो दया, यह है इन दौनों के सीने पर इस गोली के घाव गोली यहां लगी अबे सर, यह गोली चली कैसे? अज चला यह किसने? सर, हमारे गाड़ी उनकी गाड़ी के ठीक पीछे, उनकी गाड़ी का बिगड़ा, स्टेरिंग पर से कंट्रोल चूटा, और गाड़ी इस दीवार से आके टक रहा है सर, गोली तो हम पीछे से चला रहे थे, और वो भी टायर पे अब फिर गोली सामने साई कैसे? गोली अगर सामने से चली थी तो इसका एक ही मतलब हो सकता है गोली चलाने वाला यहीं कहीं, सामने की तरफ छुपाओ आओगा बगश्रेया, सामने तो दूर दूर तक कोई था ही नहीं है === अजह वहाँ? अगर पोस्तमॉटम पर गोली सांमने से, सीने पर लगने का परूफ है, तो गोली सामने से ही चालीए? इसलो नगिएよう laughs inนน guildEE सामने से ही चली है और गोली दिकी सीधी लगी है बात करीब से क्वायँ बताते हैंगे है बहुत करीब सेगोली लगी और यह विंदिस्कीन बताता है के विंदिस्कीन को छेद कि वह गोली बाहर नहीं गई है तो कि विंड इस्कीन पे अगर गोली लगी होती तो छेद होता है। यह तो ऐसा लगता है जैसे पेड से टक्रा करके गोली लगी है। इसका मतलब गोली बार से नहीं, अंदर से चली है। बिल्कुल लगता है। गाड़ी के डैशबोर्ड में से या एसी डक्त में से या विंड चैनल में से। अगर ऐसा है तो बुलेट या गन के मार्क जरूर बिलेंगे। बिल्कुल मेलेंगे। चेक करते हैं। बंश, गाड़ी नी चलो। यह सूर। और अश्वी, क्या यार। बोला था ना कि सारे पोस्टर्ज और बैनर लग जाने चाहिए। अभी तक नहीं हुआ। हो रहा है यार। एक ही तो लेडर है। कर लेंगे टेंशन मतले। तुमें काम करो, वो स्टेज पर जाकर देखो, वहां का पूरा अर्रेंजमेंट हुआ है की नहीं। अगर नहीं हुआ तो तुम माया से कहना, वो तुमें अर्रेंज कर देगी, ओके? ठीक है, मैं बोल देती हूँ। एक्स्क्यूज मी। यह सर। यह मायांक और जिगर कितर मिलेंगे। वह तो आपको वरुनी बता सकता है, वोरा थैंक्यू प्रेमियर क्लोधिं की तरफ से हैं, आपके इस फेस्टिवल के स्पॉंसर्शिप की तरफ से? हाइ हाइ कहिए, हाओ केन वी हल्प यू? देखिए, हमें आपकी और्गनाइजिंग कमीड़ी के मेंबर से मिलना था मैंने मायांक और जिगर से इस स्पॉंसर्शिप की डील के बारे में कुछ है, बात्चीत करने थी कोई खास वीजन ना हो, तो आप लोग हमें बता सकती हैं देवसल बात यह है कि हम उन्हीं तरफ से बील कर रहे थे तो हमने सोचा कि स्पॉंसर्शिप की सारी बातें उन्हीं से हो जाए ऐसा कैसे? हम भी ट्राइ कर रहे थे लेकिन उनके फोन से कोई रिपलाई नहीं आया, हर बार नो रिपलाई खावाल की बाद यह है कि मयंक और जिगर खुद पॉंसर्शिप के इतने बीचे पड़े थे तब हो नहीं ली थी ठीके थोड़ा अर्जेंट है, अगर आज यह एग्रिमेंट साइन नहीं हुआ तो यह डील कैंसिल हो जाएगी आप मिन यह हम स्पॉंसर नहीं कर पाएंगे आपको और इन अट केस, यह फेस्टिबल आप लोगों को कैंसल करना पड़ गाएगा नो, आप ऐसा मत कहिए प्लीज, हम लोगों ने बहुत महनत की है कॉलेज की प्रेस्टिज का सवाल है अफकोस, आप एक काम कीजे आप विक्की से जा के मिल लीजे तो वो आपको जिगर और मयंक के बारे में पूरा सही बताएंगे वो उनके काफी क्लोज है आप विक्की का अडरेस और फो नमबर दे दीजे हम उसे मिलेते है मयंक और जिगर को जो गोलिया लगी है ना वो बहुत छोटी है इसलिए उनके घाव गहरे तो बहुत हैं लेकिन बहुत छोटे हैं बारीक फिर तो वो गन भी बहुत छोटी होगी सर हूँ छोटी होगी है सर यहाँ तो कुछ नहीं है यहाँ पर कुछ नहीं है यहाँ पर कुछ नहीं यह तो इक काम करो उ इंजन चेक करो उसमें भी फिट किया जा सकता किसी फिटिंग के साथ इसका कोई कनेक्शन नहीं है यह तार जा का रहा है देख सर इसका एक सीरा तो यहां एक्सलिक्टर से कनेक्टेड़ है और यह दूसरा सीरा यह तो साइड भी मिरर की तरफ जा रहे है सर आइड मिरर की तरफ जा रहे हैं देया तो भी साइड मिरर चेक करना पड़ेंगे दोन यह देखो करेंगे सर गनिया है इसका मतलब है एक्सलेटर दबा इस प्रिंग के जरीए यह ट्रिगर किजा और गोली चल गए और यहां परे दूसरी गंदया विक्की हाँ विक्की आप लोग किसी शरीफ आदमी के घर में सी आईडी तो बंदा घबराए गई अगर आदमी शरीफ वो तो उसे घबराने की जरौत नहीं बताईए क्या काम है हमें आपके दोस्तों के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन चीगे थी कौनसे दोस्त मयंक और जिगर मयंक और जिगर क्या हुआ होना उनकी मौत हो गए किसी ने गोली मार कर उन दोनों की हत्या कर दी वो आपके बहुत अच्छे दोस्त है ना आप उनके बारे में कुछ बता सकते मुझे इस बारे में कुछ नी पता सर जितना पता है उतना ही बता दीजे उनका कोई ऐसा सीक्रेट जो ने शेयर किया हो या कोई ऐसी बात जिससे उनको टेंशन हो कोई कि ऐसा आदमी जिससे उन्हें खत्रा हो ऐसी बतें अक्सर दोस्तों के बीच में चिपी नी रहती है ना सर हम सिर्फ अच्छे दोस्ते हमने आज तक कभी कोई असी बात शेर नी करी थोड़ा तिमाग पे जोड डालो शाहिद कुछ याद आजाए नाई सर ऐसी ऐसी कोई बात हमारी कभी नी हुई ठीक है तो आप जा सकते हैं आपर कुछ भी अगर याद आया ना कुछ भी हमें बताना ना भूलियेगा समझे जी सर लेगिन सर जब यह गाड़ी स्टार्ट हुआ तो उसने एक्सलेटर तो दबाया होगा तो जब पहली बार एक्सलेटर दबाया तब ठीक दब जाना चीए था मगर आज तो नहीं हुआ वह ऑसा नहीं हुआ ए और वो क्यों नहीं हुआ मैं बताता हूं तो में इस बहुत यह तार इस ऐसी लेटर से कुछ इस तरीके से बांदै है कि जब एसरी कि गए टोवे कि तार इस मोटर से एक राउड लिपट जायए और जब जब ऐस नेटर बता था यह तार इस मोटर से निपड़ता चला जाता था और एक मोका ऐसा आया यह तार कज गया ट्रिगर दब गया और बोली चल गई यह काम इसी बहुती इंटिलिजिन आत्मी का है कौन हो सकता वो कर दो मुटने में बनने सकते हैं यह सप्सक्नद मुटने माइन कर दो एक मोटने मुटने से अ गजस्य का है कर दो एक मुटने अखने, यह से विदेफ। झाल झाल है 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 अब मैं तुमसे कभी नहीं मिलूंगा यह याद मत रखना कि हम कभी मिले थे ही है लेकिन क्या बात इतना घब रहे हो क्यों है यह सब तुमारे वजे से हो रहा है मैंक और जिगर का कुछ पता नहीं लग रहा और आज सी आइडी मेरे खर तक पहुच गई सी आइडी हां सी आइडी कभी मुझसे मिलने की अब कोशिश मत करना कान हो तुम लोग सी आइडी अब बताओ मैंक और जिगर के साथ तुम दोनों का क्या रिष्टा है और तुम दोनों ने उनका खून क्यों किया खून हो गया मैंक और जिगर का कैसे यह तो अब तुम दोनों बताओगे बोला सर मुझे कुछ ने पता सर सर इसके बाउस आखका से पूछो उसको सम्मालूम होगा सर कर दो कर दो दो अंदर, उसे प्रॉब्लम है? किससे मिलना है? अक्का से मिलना है क्यों? उनसे कहो के CID आई है उनसे मिलना है, जाओ कौन है? अक्का, मैं रभूँ बोला था ना डिस्टप नहीं करना? क्या काम है? अक्का, वो CID वाले आए पिठा उनको बोल मैं आती हूँ 24 खंटे हैं तेरे पास बरना तेरी फैमली तुझसे मिलने यहां नहीं शम्शान घाट जाएगी सिर्फ 24 खंटे समझा? साहिए साहिए बेच जाए ने, हम लोग यहां ठीक है हुँ आए बोलो सहाब क्या काव है मैंक को जिगर को जानती हूं हम जानती हूं क्यों मारा उन्दोनों का साहब खोटी बात मुझे चलती नहीं मैने नहीं मारा उन्दोनों को जूट हमें भी नहीं चलता चोकरी तीखी जबान है तेरी इस आप समझाओ ना इसे अक्का मीठा सुनना और बोलना तो उन्हों पसंद करती है तो पिस सर्जो पूछ रहे हैं ना उसका जवाब दो जिगरवा मैंको क्यों मारा बोला ना मैंने नहीं मारा मारी मुझे पसंद नहीं तुख्य है मुझे वो दोनों जवान लड़के मार करें जानती तो मैं आपको भी हुसा जो यहां इस क्लब में एक बार आजाता है मैं उसे नहीं बूलती क्यों आते थे वो यहां पर अब टांडिया खेलने तो आते नहीं थे यहां लोग आते हैं पत्ते खेलने वो भी पत्ते खेलने ही आते थे रेप हार गया जो उनकी जेव में था वो भी और जो मुझसे उधार लिया था वो भी 10 लाग सौट टकाठी कहा तुने चोकरी पूरे 10 लाग हारे वो साहिब और फिर तुमने उन्हें मार दिया है ना बोला ना एक बार नहीं मारा मैंने पिछनेस करते हैं हम साहिब मारा मारी का धंदा नहीं मुझे मेरे पैसे चाहिए थे उनकी जान नहीं सारा पैसा टूक के अमिज़ा तो फिर किसने वारा उन दोनों का? एक लड़का आता था साहिब उन दोनों का पीछा करते वे कॉंद हो? अक्का की जासूसी करता है? नहीं ताई आपको कोई कन्फ्यूशन हो है? मेरे को उनलू समझता है मयंक और जिगर के पीछे छुपकर आया किसलिए? मैं किसी के पीछे नहीं आया सच्छी मैं तो आपका अड्डा देखने आया था देख मेरे को कोई लफडा नहीं चाहिए इस बार के लिए तुझे छोड़ देती है आगे से कभी इधर दिखना मत समझा लेके जारे बच्चे को ओढ़े को आप बोल रहे? अब भोल रहे? उसका स्केच बनवा सकती हो हमारे ले? ताइम नहीं है मेरे पास ताइम नहीं? कानोरी शुवे कट्टा चलाती हो तुम इह उपर अगर उस धंदे पे बड़ासा ताला लग जाए तो तिर तो तुम्हारे पस टाइम भी टाइम होगा कैसी बाते करते हैं आप साहिब अब के इतना समझाख नहीं कर सकते आपके साथ आपकी मदद करने के लिए तैयार है इसके लिए तुम्हें हमारे साथ ब्यूरो चलना होगा तो चलेंगे ना साहिब रगोग, सम्हालना पीछे से सब, मैं जरा ब्यूरो की हवा खाके आती हूँ यह तो हीतेश है, मैंने इसे शंका के गराज में देखा था आको पूरा येकीन है कि यही था वो अक्का एक बार जो किसी का चहरा देख लेती है न साहिब तो फिर भूलती नहीं, पक्का यही था तो फिर देर के इस बात की, उठामर से इंसे बुछते अरे बाइसाब, अजी यह मैंने यह तेश का आरेता है वो उस तरफ, उस गली में अरे बाइसाब, यह तेश नहीं है अरे बाइसाब, यह तेश नहीं है हाँ, सामने वो रहाँ हुआ है असर स्च्छा आँ सार अब अजिया किया अर्ब कीया है? तुम्हें करने इस अर्फ, हमैं इटेश्टे मिलना है, मूलाव है सर्प, इटेश्टों घर नहीं है कहां गया है? बता नहीं कहां गया पर कल से घर भी नहीं आया ऐसी कुछ जगर जहां वो अकसर जाता है? हाँ सर, वो सकता उपनी बहन से मिलने गया हूँ बहन का अड्रेस? बहन का अड्रेस हाँ A45 शीतन नगर इतेश दर्वादा कॉलो इतेश इतेश दर्वादा कुलो हमें पता है कि तुम अंदर हो, बॉस हो गया सर, कोई जवाब नहीं दे रहा है कहीं दूसरे रास्ते से नहीं निकल जाए निकल के चाहेगा का? पंकर्ष रुष्ट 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 रीष्ट रुष्ट रमंवे रुष्ट अजर्ट लुद्गे, वें? तोसल पहत्ता है, में प्रगेनी सिंदी? देख, पुलुड. ज़िसेए, पुलूप लोगें, शुपोणोंगा. इसे! आपो पिभी. जब भी किला है, वुदू. पुरू जिन्दे. कि महारे हैं वहाँ इतेश ने रगाई काट लिए और यहां पिस लड़की न अपनी कालाय काट लिए कर यह लड़की इतेश की भैंड करन्थ नहीं है और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, और इतेश की अग्मों अप्रेश दोड़की आपते हैं उनकी गाड़ी में गन भी हम लोको नहीं रखी थी केरन और ही थी इश्या सर शायद इलोग शर्मिंदा थे और दुनिया का सामना नहीं कर बार थे इसलिए इन दुने ने आत्मत्या करने की कोशिश की इन दोनों में पहले जिगर और मायंग को मारा उसके बाद अपने आपको मारने की कोशिश की यह बात कुछ समझ भी नहीं आ रहे है सर्थ किरन के घर से कुछ पोटोस मिले है यह लड़की कौन है इतेश और किरन के साथ पता नहीं सर्थ पर कोई करीबी लगती तभी तो सर्थ तो साल पुरानी यह पेपर कटिंग इसने समाल के रखी थी यह आर्टिकल है इस लड़की नहीं भी आपकोश की थी यह जर्ण एक डालब कर झाय। इस लड़की जिए उस ही कॉलिज में पढ़ती ती जिस कॉलिज में अँगन को जिगर का तो बाल इस लड़की की आदमात्या में मैंक आदि जिगर का तो हात नहीं यह उसकता है पंकर, हो सकता है वशाइद, इसी का बदला लेने के लिए इतेश और किरन ने मयांक और जिरर पो मारण डाला कहा है वो दरहूँ वो दरहे हमारा बेटी को मसा दूर करती है कहा है प्रीजागबर निए तुंट हो जाएए अंदर उस दोनों का उपरेशिन चल्गा है ACP साथ पेवी आपसे क्रिक्वेस्ट उन दोनों को फासे जरूर दिलवाईएगा देखे आपको फूरा नया मिलेगा फूरा नया मिलेगा एक ही बेटा था मेरा उसे भेह लोगों ने मुझसे चील लिया अशला रखो बग्वन तर पुसाइगा दोनों कैसे लड़का लड़की? जी लड़का भी क्रिटिकल है अब्जरवेशन में रखना पड़ा है वो लड़की? वो ठीक है बात कर सकेगी? अभी नहीं वो भी होश है कल तक उसे होश आजाएगा टीक है, थेक्या है पुर्वी कड़ी नर्दर रखो एंग दोनों पर देखो कही भाग नजाएएलोग बस कल सुबे तक का इंप जारे कल सुबे तक का करें डंप पषN पोले वीप करुपबाएए फोले तक का कर gün下 कर दो कर दजाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल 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 हाँ हाँ मैंने मरवाया है मायंक और जिगर को एक माप ने पेटे को कैसे मार सकती है वो मेरा बेटा नहीं था वो मेरा सोतेला बेटा था पर पेटा ही तो था ना वो पिर क्यों मारा उतने पैसो के लिए मुझे पूरी प्रॉपैटिी चाहिए थी इसलिए मैने उसे मरवा दिया और किनो रितेश को क्यों मारना चाहते थे क्योंकि वह दोनुटे मेरा सचाइब और रास जान चुके थे इस लिए तुमने उन दोनों को अपने ब्लैन मेंब कर थैंऔर पर फिर उन दोनों को याद दिलाई कि अपने पेहन के मौत का बदला लेने की मैंग से है ना ताकि मैंग के खून में तुम्हारे हाथ लान ना हो और वो दोनों फश्या है हाँ किरन ने मैंग और जिगर के साथ दोस्ती कर ली उसे पता चला कि दोनों ज्वेलरी शॉप लूटने वाले हैं और किरन ने ही कि उनके मदद की कार का भी अरेंजमेंट के रन नहीं किया क्योंकि किरन का भाई हितेश एक मैकेनिक था और उसने ही वह मशीन तैयार की जिससे गारी में गोली चली और दोनों की मौत हो गई हाँ अपें जिगर को क्यों मरवाया है उसका क्या संबन था तुमारे अगर स्रिफ मयं को मरवाती तो सारा इल्जाम मुझ पर आजाता इसलिए मुझे जिगर को भी मरवाना पड़ा वारे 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 कैसी मा हो तुम कैसी मा हो तुम जो जाइदाद के लिए अपने बेटे का खून कर सकती है शर्मान चाहिए तुमें दो दो खून किये तुमें तुमें तो शायद पासी ही होगी पासी पासी के लिए तुमें थादाद के लिए सकती है